नमस्कार, ek news चौबीस देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। बता दें कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी को सबसे पहले सूरत कोर्ट ने दो साल की सजा सुनाई, पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना लगाया। उसके बाद से उनकी लोकसभा सदस्यता को भी खत्म कर दिया गया। अब इस मुद्दे को लेकर देश और बिहार दोनों जगह की सियासत बहुत ज्यादा गर्म देखने को मिल रही है। लगातार पक्ष और विपक्ष के बयान सामने आ रहे हैं। एक तरफ से कहे तो ट्विटर पर भी इसको लेकर वॉर शुरू हो चुका है। बता दें कि इसी बीच जो जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं Lalan Singh, उन्होंने अब इस मुद्दे पर पलटवार कर दिया है। दरअसल Lalan Singh ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक छोटा सा वीडियो पोस्ट किया है, जिसमें देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के डीएनए पर सवाल उठाते नजर आ रहे हैं। साथ में उन्होंने ट्वीट करके कुछ लिखा भी है। चलिए सबसे पहले आपको Lalan Singh का ट्वीट दिखाते हैं और फिर बताते हैं कि क्या कुछ उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है। बता दें कि मोदी सरनेम केस में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की सांसदी रद्द पर सियासत तेज हो गई है, जहां बीजेपी ने राहुल गांधी के उस बयान को पिछड़ों का अपमान बताया था और कहा था कि उन्हें पिछड़ों के अपमान की सजा मिली है, जिस पर अब जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh ने जवाब दिया है और पीएम मोदी के उस बयान का जिक्र किया है जिसमें नीतीश कुमार के डीएनए पर सवाल उठाया गया था। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh ने ट्वीट कर कहा है कि भाजपा के छुटका से लेकर बड़का नेता सब पूरा मक्खन का कनस्तर लगाकर बोल रहे हैं कि देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जी के खिलाफ बोलने वाले पिछड़े वर्ग का अपमान करते हैं। मुझे तो हंसी भी आती है। हम उन्हें पच्चीस जुलाई दो हज़ार पंद्रह की याद कराना चाहते हैं, जब आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के डीएनए पर सवाल खड़ा किया था। नीतीश कुमार जी किस वर्ग से आते हैं, जरा बीजेपी के नेता जवाब तो दे दें। आगे उन्होंने एक और ट्वीट किया है और लिखा है कि आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, कांग्रेस पार्टी के नेता श्री राहुल गांधी जी ने एक प्रश्न किया है, बीस हजार करोड़ अडानी जी की कंपनी में कहां से आया? आप तो देश के प्रधान चौकीदार हैं, क्या आप इस प्रश्न का उत्तर देंगे? बता दें, कांग्रेस नेता राहुल गांधी को मोदी सरनेम केस में दो साल की सजा हुई थी, जिसके बाद उनकी सांसदी भी रद्द हो गई, जिस पर कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर साजिश रचने और झूठे केस लगाने के आरोप लगाए थे। वहीं तेजस्वी यादव ने इस मामले पर विरोध जताया था। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने राहुल के साल दो हज़ार उन्नीस में दिए गए इस बयान को पिछड़ों का अपमान बता दिया था।
बिहार के पूर्व डिप्टी सी एम और बी जे पी नेता सुशील मोदी ने कहा है कि राहुल गांधी को पिछड़ों के अपमान की सजा मिली है और सांसदी रद्द होने का ये कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले लालू यादव, जयललिता समेत कई लोगों की सदस्यता रद्द हो चुकी है। अगर राहुल गांधी माफी मांगते तो शायद उन्हें ये दिन नहीं देखना पड़ता। फिलहाल तो इस मामले पर पूरा विपक्ष एकजुट नजर आ रहा है। तो देखा आपने कि किस तरीके से जे डी यू के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं Lalan Singh, उन्होंने पलटवार किया है और जिस तरीके से बी जे पी वाले एक के बाद एक सवाल खड़े कर रहे थे उसका मजबूती के साथ जवाब दिया है। हालांकि प्रमाण के तौर पे उन्होंने एक छोटा सा वीडियो भी शेयर किया है जिसमें देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नीतीश कुमार के डी एन ए की बात करते नजर आ रहे हैं। इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए news twenty four के साथ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी।